नमस्कार, स्वागत है आपका D Newsindia में और एक बार फिर वक्त हो चला है दिन भर की बड़ी ताज़ा खबरों का। बिहार में बाढ़ पीड़ितों से केंद्रीय मंत्री ने मांगी रोटी तो जवाब मिला सरकार के लिए ये संभव नहीं। बिहार में गंगा सहित कई नदियां उफान पर हैं। इससे कई इलाकों में बाढ़ का पानी भर गया है। इससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बाढ़ की वजह से लोगों को अपना घर छोड़ने पर मजबूर होना पड़ गया है। आपको बता दें, राघोपुर में आई बाढ़ की वजह से हजारों लोगों के परिवार के साथ हाजीपुर में बने राहत कैंपों में रहना पड़ रहा है। एन एच से सटे हुए तेसरिया में बाढ़ पीड़ितों के लिए राहत कैंप बनाया गया है, जहाँ लोगों के लिए कम्युनिटी किचन की शुरुआत की जा चुकी है। राहत कैंप में अचानक केंद्रीय गृह मंत्री नित्यानंद राय पहुंचे तो लोगों ने उन्हें घेर लिया और व्यवस्था को लेकर शिकायत करने लगे। लोगों की शिकायत थी कि सरकार से बोलकर छोटे बच्चों के लिए रोटी का इंतजाम करा दिया जाए, लेकिन मंत्री ने कह दिया कि रोटी का इंतजाम करना सरकार के बस की बात नहीं है। लोगों ने मंत्री को शिकायत सुनाना शुरू किया तो उससे सुरक्षाकर्मियों ने वीडियो बनाने से रोकने लगे। जम्मू कश्मीर घाटी में फिर आतंकियों की कायराना करतूत, बी जे पी नेता की गोली मारकर हत्या। जम्मू और कश्मीर के कुलगाम में भारतीय जनता पार्टी के एक नेता की आतंकियों ने हत्या कर दी है। नेता का नाम जावेद अहमद डार है। जावेद कुलगाम के होमशाली बाग इलाके में बी जे पी के निर्वाचन इंचार्ज थे। बीते कुछ दिनों से लगातार बी जे पी नेताओं को आतंकी निशाना बना रहे हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता और जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल ने भी घटना पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने आतंकी घटना की निंदा की और मृतक परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त की। उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट कर ग्राम से बुरी खबर है, जावेद अहमद की गोली मारकर हत्या कर दी गई। मैं इस आतंकी हमले की से निडरता की निंदा करता हूं और जावेद के परिवार और सहयोगियों के प्रति अपनी हार्दिक संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे। महंगाई की फिर गहरी मार, एक बार फिर बढ़ा रसोई गैस का दाम। तेल कंपनियां हर महीने की पहली और पंद्रह तारीख को रसोई गैस के दाम की समीक्षा करती हैं। इसके पहले एक जुलाई को तेल कंपनियों ने रसोई गैस और सिलेंडर के दाम में पच्चीस रुपए की बढ़त की थी। आपको बता दें कि पेट्रोलियम कंपनियों ने रसोई गैस के दाम में बढ़ोतरी कर दी है। बिना सब्सिडी वाले घरेलू एल पी जी सिलेंडर के दाम में पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी कर दी गई है। इस बढ़त के बाद दिल्ली में घरेलू इस्तेमाल वाली चौदह दशमलव दो किलो की एल पी जी सिलेंडर का दाम आठ हजार साठ रुपये हो गया है। ये बढ़त सोमवार रात से लागू हुई है। कोलकाता में चौदह दशमलव दो किलो के एल पी जी सिलेंडर का दाम आठ सौ छियासी रुपये हो गया है, जबकि मुंबई में आठ सौ साठ और लखनऊ में नौ सौ रुपये हो गया है। केरल में I S I S के समर्थन में मैसेज करने वाली दो महिलाएं गिरफ्तार, दिल्ली लाई गई एन आई ए टीम। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने आज मंगलवार को केरल के कन्नूर जिले में आतंकी संगठन से संबंध रखने के आरोप में दो महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया है। इन महिलाओं पर I S I S के समर्थन में सोशल मीडिया के जरिए संदेश फैलाने का आरोप है। माना जा रहा है कि गिरफ्तार की गई दोनों महिलाएं कथित तौर पर एक ऐसे समूह का हिस्सा थीं जो नए सदस्यों को कट्टरपंथी बनाने और भर्ती करने के लिए विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर प्रचार किया करती थीं।
तालिबान ने Afghanistan की जेलों में बंद तेईस सौ खूंखार आतंकियों को किया रिहा। तालिबान ने Afghanistan में सत्ता में आते ही रंग दिखाना शुरू कर दिया है। उसने Afghanistan में बंद तेईस सौ खूंखार आतंकियों को रिहा कर दिया है। इसमें टी टी पी के डिप्टी चीफ को भी जेल से बाहर कर दिया गया है। रिहा किए गए आतंकी तहरीक तालिबान, अलकायदा और I S I S के हैं। जानकारी के अनुसार इनमें से कुछ कैदी पिछले हफ्ते काबुल में कब्जे के बाद रिहा कर दिए गए हैं। ये लोग कंधार, बगराम और काबुल की जेल में बंद थे। मौलवी फकीर मोहम्मद की बात करें तो टी टी पी का पूर्व डिप्टी चीफ भी है। उसका छूटना पाकिस्तान के साथ साथ अफगानिस्तान के लिए भी चिंता की बात है। अचानक आग के गोले में बदला रूस का मिलिट्री विमान, कैमरे में कैद हुआ आखिरी पल। रूस में एक मिलिट्री मालवाहक विमान हादसे का शिकार हो गया है। ये विमान मॉस्को के पास क्रैश हो गया। हादसे के बाद विमान कुछ ही सेकंड में आग के गोले में तब्दील हो गया। रूसी मिलिट्री विमान के क्रैश होते ही धुएं का गुबार देखने को मिला। इस घटना का एक वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया, जिसमें विमान में हवा में होने के दौरान ही उसमें आग लगती दिख रही है। रॉयटर्स के मुताबिक इस विमान के निर्माता यूनाइटेड एयरक्राफ्ट ऑपरेशन ने कहा है कि मंगलवार को मॉस्को क्षेत्र में एक परीक्षण उड़ान के दौरान तीन लोगों के साथ एक प्रोटोटाइप सैन्य परिवहन विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया है। कंपनी के बयान से ये स्पष्ट नहीं हुआ है कि दुर्घटना में कोई हताहत हुआ है या नहीं। हालांकि खबर के मुताबिक एक स्रोत ने हवाला देते हुए कहा है कि चालक दल की मृत्यु हो गई है। नेशनल हाईवे पर चढ़ा गंगा का पानी, बाढ़ से लगातार हो रही हालत खराब। गंगा नदी में बड़े जलस्तर की वजह से बिहार के बारह जिले बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं। हालात इतने गंभीर हैं कि पटना के ग्रामीण इलाके में एन एच थर्टी वन को पार कर बाढ़ का पानी ग्रामीण इलाकों में जल कर रहा है। पटना में लगभग सभी जगहों पर गंगा का पानी खतरे के निशान के ऊपर बह रहा है। ग्रामीण पटना में बख्तियारपुर और मोकामा को जोड़ने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग इकतीस पर बाढ़ का पानी चढ़ गया है। इसकी वजह से हजारों की आबादी प्रभावित हुई है। पटना के ग्रामीण इलाकों में हालात ऐसे हो गए हैं कि लोगों को अपना घर बार छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर जाना पड़ रहा है। निशाने पर योगी सरकार, रिक्शा लेकर विधानसभा पहुंचे कांग्रेस विधायक। मिशन दो हज़ार बाईस को देखते हुए यू पी में मंगलवार को शुरू हुए मानसून सत्र के पहले दिन ही कांग्रेस ने योगी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस मुख्यालय से प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू के नेतृत्व में आराधना मिश्रा, दीपक सिंह, नसीमुद्दीन सिद्दीकी और सोहेल अख्तर अंसारी जैसे कांग्रेस विधायकों का दल एक ओर जहां ठेला और रिक्शा लेकर विधानसभा पहुंचा, तो वहीं दूसरी ओर यू पी में किसानों की बदहाली, बेरोजगारी और महंगाई जैसे मुद्दों से जुड़े बैनर पोस्टर लेकर योगी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। हालांकि इस दौरान कांग्रेस विधायकों की पुलिस की तरफ से झड़प हुई, लेकिन पुलिस ने कांग्रेस के ठेले को तो रोक लिया, लेकिन इस दौरान कांग्रेस विधायक रिक्शा चलाते हुए विधानसभा के अंदर पहुंचकर अपना विरोध चालू कर दिया है। पी एम किसान योजना में इन किसानों पर होगी बड़ी कार्रवाई, लौटानी होगी किसान सम्मान निधि। बहुत सारे लाभार्थियों के लिए परेशानी वाली खबर है। इस योजना के तहत देश में किसानों को सालाना छह हजार रुपए की आर्थिक मदद प्रदान की जाती थी। ये राशि किसानों के खाते में चार महीने के अंतराल पर दो हजार में तीन किश्तों में भेजी जाती थी।
आपको बता दें, इस योजना के तहत अभी हाल में नौवीं किस्त किसानों के खाते में दी गई। पीएम मोदी ने बीते नौ अगस्त को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नौ दशमलव पचहत्तर करोड़ से अधिक लाभार्थी किसान परिवारों को उन्नीस करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि का हस्तांतरण किया है। लेकिन इस बीच खबर आ रही है कि सरकार ने ऐसे अपात्र किसानों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का आदेश जारी किया है। सरकार ने ऐसे अपात्र किसानों को योजना से बाहर करने और उनमें पीएम किसान सम्मान निधि की राशि वापस लेने का भी फैसला कर लिया है। ऐसे में अगर किसी किसान परिवार का कोई भी सदस्य टैक्स जमा करता है तो उसे इस योजना से बाहर कर दिया जाएगा। अगर कोई किसान पीएम किसान योजना का लाभार्थी और उसकी जमीन कृषि योग्य नहीं है व व्यावसायिक है तो उसे भी योजना से बाहर कर दिया जाएगा। Afghanistan पर पीएम मोदी की बड़ी बैठक, काबुल के चार्टर प्लेन से भारतीयों को लाने की तैयारी। Afghanistan में तालिबान के कब्जे को लेकर वहां फंसे भारतीयों को निकालने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। Afghanistan के हालातों को लेकर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर रहे हैं। इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल भी मौजूद हैं। बैठक में Afghanistan के हालात पर और वहां फंसे भारतीयों को लेकर सुरक्षित निकाला जाए, इस पर बातचीत हो रही है। आपको बता दें, सूत्रों से जानकारी मिली है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करीब से इस पूरी हालात पर नजर रखे हुए हैं। पीएम मोदी Afghanistan में भारतीयों की स्थिति को लेकर अधिकारियों से संपर्क में है। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने कल देर रात पूरी स्थिति की समीक्षा भी की।